वह एक हियाल चालो है आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जो मोटो जीपी में यूज करते हैं वह वाला हेलमेट LS2 का LS2 Thunder FF805 जो FIM Rated है FIM Rated जो मोटो जीपी में रेसिंग में यूज होता है ये वो वाला हेलमेट है तो लेच्छ अंबॉक्स इट this is ls2 ff 805 thunder it's a carbon fiber helmet जिसमें आपको एक visor black visor tinted visor free आएगा मिलेगा ये प्यारा सा bag जो आप helmet carry कर सकते हो कहीं पर भी इसके साथ में और भी चीजे है ये मैं आपको बाद में बताता हूँ ये खुला helmet cover के अंदर एक और cover मिलेगा and इसको करते हैं unveil बहुत lightweight है ये helmet literally मनलब excel size है पर ऐसा feel ही नहीं हो रहे है कि हाथ में मैंने कुछ पकड़ा हुआ है ये है helmet this is ls2 thunder c gp edition carbon gp edition यहाँ पर जैसा देख सकते हो ec rated भी है isa mark भी है इसके साथ में ये है film rated यहाँ पर देखो आपको hologram दिखेगा film rated लिखा हुआ है and this is carbon texture तो ये जो helmet है जैसा आप देख सकते हो पूरा design है ये पूरा aerodynamic दिया हुआ है ये specially high speeds के लिए बना है अगर आपके bike track पे use करने वाले हो high speed में आप चलाने वाले हो अगर आप super bike चलाते हो तो ये helmet आपके लिए है आप देखो इतना प्यार है इसका design है पीछे spoiler दिया हुआ है इतना बड़ा ऊपर air ventilation system दिया है आगे भी air ventilation system दिया है आपका वाइजर खोलने के लिए button दिया है forehead के लिए भी आपको air ventilation system दिया है अंदर से जो cushions है ये comfortable padding है comfortable and soft cushions है इसमे रेशर कुशन बाइजी पी रेशर कुशन बाइज इसमें पुल्स ट्रैप्स दिया है और अंदर से आप कुशनिंग देखो इसमें बड़ा सा chin curtain दिया है तो आप अगर track use के लिए कोई helmet ढूंड रहे हो तो FIM Rated में ये आपका सबसे best helmet रहेगा LS2 का FIM Rated जो track use के लिए जो standard मिलता है इस अब आप आएस आए एन एसी एन डॉट सर्टिफिकेशन सबसे बड़ा सर्टिफिकेशन होता है अब आप यह सोच रहे होगे कि यह वाला carbon fiber में और जो LS2 का already carbon fiber आता है इन दोनों में क्या फरक है तो यह फरक है कि यह FIM Rated है इस नोट फिमरेटेड इस रेगुलर carbon fiber helmet इस इस डेगिलर carbon fiber helmet इस इस डेगिलर इन 6K इन 9K जिसमें 6 layer होता है इसमें 3 layer protection होता है यह भी ऑल्रेडी दूसरे helmet से बहुत strong है बट इसको और स्ट्रोंग और ज्यादा strength देने के लिए आपको यह वाला helmet लगता है जो MotoGP में high speeds में आपको use करना पड़ता है जो film rated आता है यह आप अगर आपको दिख रहा है size में भी आपको फरक दिखाए दे रहा है that's because this is excel and this is medium आप दोनों का size भी ऐसा compare कर सकते हो सब शेल आपको अलग मिलता है size के हिसाब से यह purchase करने से पहला आप पहले trial करके देख लेना आपको कैसा fit होता है आपके nearest LS2 premium store पे तो यह helmet के साथ में आपको मिलेगा यह इसका tinted visor extra tinted visor जो helmet के साथ में आएगा visor open करने के लिए elankee मिलेगा साथ में extra nose wind deflector है जो helmet के अंदर आप install कर सकते हो अब अगर track use कर रहे हो तो यह आपको बहुत काम में आएगा इसका attachment pipe भी मिल जाएगा आपको helmet के साथ में यह आपको neck cushion भी साथ में मिलेगा next support आपको इसमें हवा भर नहीं है reflectors साथ में मिलेंगे anti fog lens मिलेगा 100 number का 100% pin lock anti fog lens जो 100% coverage करता है visibility के लिए and आपको मिलेंगे यह tier of lens जो helmet के visor के बाहर लगेगा जो आप उसको tier करके निकाल सकते हो इसमें almost 4-5 आपको tier of lens साथ में मिलेगा आपको extra additional चीए तो आप contact कर सकते हो LSO premium dealers को तो यह helmet है अगर आपको पसंद आया हो तो नीचे like, share and subscribe पे ठोको उसे एरी के सकता हुना है झाल